नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, हमास इजराइल का जो कॉन्फ्लिक्ट है वो आज लगभग बारहवें दिन में पहुँच चुका है और इन बारह दिनों में बहुत सारे देशों ने इसराइल का समर्थन किया, बहुत सारे देशों ने इसराइल का विरोध भी किया, लेकिन इन सब में स्पेशल था चाइना ने। चाइना ने जिस तरीके से बढ़ चढ़कर इसराइल का विरोध किया है, इतना तो जो मुस्लिम देश हैं इन्होंने भी नहीं किया। इवन चाइना यूनाइटेड नेशन में भी गया, वहाँ पर स्पेशल प्रस्ताव और रेजोल्यूशन लाया इसराइल के खिलाफ। अभी भी लगातार वो संयुक्त राष्ट्र में कोशिश कर रहा है कि इसराइल को कटघरे में खड़ा किया जाए। ये तो किया वहाँ की सरकार ने, लेकिन जो चीन की मीडिया ने किया है उससे इसराइल बेहद ही ज़्यादा खफा हो गया है। दरअसल चीन की जो मीडिया है वो अब इसराइल को ऐसे प्रेजेंट कर रही है जैसे कि हिटलर ने प्रेजेंट किया था यहूदियों को दूसरे विश्व युद्ध के दौरान। दरअसल चीन की मीडिया ये अब थ्योरी चला रही है कि जी आज की तारीख में अमेरिका और यूरोपियन देश इसराइल को इसलिए सपोर्ट कर रहे हैं क्योंकि जो यूरोप की सरकार है, अमेरिका की सरकार है, यहाँ पर जो यहूदी लोग हैं, यहूदी बिजनेसमैन हैं, यहूदी अमीर लोग हैं, इनका बहुत ही तगड़ा इन्फ्लुएंस है, इनकी बहुत ही अच्छी लॉबिंग है, जिस वजह से ये इतना ज़्यादा प्रेशर डाल देते हैं यूरोप की और अमेरिका की सरकार पर कि इन्हें इसराइल का समर्थन करना ही पड़ता है। और इसी तरीके से जो यहूदी हैं वो पूरी दुनिया को कंट्रोल कर रहे हैं। और आपको बता दूं कि सेम यही थ्योरी हिटलर ने दी थी जर्मनी के लोगों को और पूरे यूरोप को, और फिर उन्होंने इसी थ्योरी के दम पर जो यहूदी लोगों का जेनोसाइड भी किया था। अब जैसी ये थ्योरी चीनी मीडिया ने चलानी शुरू करी, इससे इसराइल बेहद ही ज़्यादा गुस्सा हो गया। स्क्रीन पर आप देखिए, जो चीन में इसराइल की एम्बेसी है, उन्होंने इस पर एक बहुत ही बड़ी स्टेटमेंट दी है। इसराइल ने कहा है कि जो चीन की मीडिया है, जिसे चीन की सरकार ही कंट्रोल करती है, वो खुलेआम यहूदी विरोधी विचारधारा को आगे बढ़ा रही है और इससे चीन का यहूदी विरोधी चेहरा सामने आ गया है। और इतना ही नहीं, आज की तारीख में इसराइल के अंदर चीन को लेकर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा भी देखा जा रहा है। गुस्सा वो लोग इसलिए नहीं है कि चीन हमारे खिलाफ यूनाइटेड नेशन में चला गया, हमारे खिलाफ प्रस्ताव ला रहा है। वो कह रहे हैं कि ये तो चलिए जियोपॉलिटिक्स का हिस्सा है, ये तो चलता रहता है, लेकिन वो हमारे धर्म को लेकर हमें निशाना बना रहे हैं, ये बड़ी बात है। और जो हिटलर की विचारधारा है, चीन उसी का एक तरीके से समर्थन कर रहा है। और इसराइल भी आज की तारीख में चीन को एज ए दुश्मन ही मानकर चल रहा है और ये कहीं ना कहीं भारत को बहुत ही ज़्यादा फायदा देने वाला है आने वाले समय में। क्यों? क्योंकि दुश्मन का दुश्मन आपका दोस्त होता है। और ये बात तो हम सभी लोग जानते हैं कि इसराइल बदला जरूर लेता है, चाहे उसे दो साल लगे, चार साल लगे, जब भी मौका मिलेगा इसराइल चीन से बदला जरूर लेगा। और इसका मौका भारत इसराइल को दे सकता है। वो कैसे? जिस तरीके से चीन आज फिलिस्तीन का समर्थन कर रहा है इसराइल के खिलाफ, तो कल को इसराइल भी तो कर सकता है भारत का समर्थन चीन के खिलाफ। ठीक उल्टा भी तो हो सकता है इसका। और इसराइल यहाँ पर और बेहतर तरीके से मदद कर सकता है भारत की। क्यों? क्योंकि इसराइल के पास मौजूद है चीन से भी बेहतर खुफिया नेटवर्क, जैसे कि उसकी खुफिया एजेंसी मोसाद।
इसराइल के पास मौजूद है चीन से बेहतर वेपन जो भारत को प्रोवाइड करा सकता है। इसराइल के पास मौजूद है दुनिया की सबसे बेहतरीन साइबर नेटवर्क। अगर वो इसे भारत को देता है तो भारत चीन के साइबर प्रोग्राम की पूरी तरीके से कमर तोड़कर रख देगा। हालाँकि आप कहेंगे क्या ये इसराइल भारत को अभी नहीं दे रहा था? तो आपको बता दूँ कि अभी तक, अब से तीन चार महीने पहले अगर आप देखेंगे तो इसराइल के और चीन के संबंध ठीक ठाक थे, इतने ज़्यादा खराब नहीं थे जितने आज हो चुके हैं। इसलिए इसका फ़ायदा भारत को अब ज़्यादा मिलेगा। हालाँकि आपका इस पर क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा। Thank you watching video.